Hello and welcome everyone. आज हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ का BIOTECHNOLOGY AND ITS APPLICATIONS। सबसे पहले biotechnology की बात करते हैं। ये तो हम पढ़ चुके हैं पिछले चैप्टर में, बट एक बार रिकॉल कर लेते हैं। देखो, जब भी हम लोग बायोलॉजिकल चीज़ें यानी कि डीएनए, इसके अंदर कोई ना कोई चेंज लेकर आ रहे हैं टेक्नोलॉजी की हेल्प से, तो इसी चीज़ को हम लोग बोल देते हैं biotechnology. लेकिन ये जो डीएनए के अंदर हम चेंज लेकर आए हैं, मॉडिफाई कराए डीएनए, ये कहाँ कहाँ पर इस्तेमाल आएगा? देखो, सबसे पहले तो मेडिसिन्स के अंदर एंटीबायोटिक्स हो गई, आपकी वैक्सीन्स हो गई, ये सारी चीज़ें biotechnology के एप्लीकेशन से बनती हैं। दूसरा, डायग्नोस्टिक्स, मतलब किसी बीमारी के बारे में आपको जांचना है तो उसके बारे में पता लगा सकते हो, प्रोसेस्ड फूड बना सकते हो, वेस्ट मैनेजमेंट में काम आएगा, एनर्जी प्रोडक्शन के अंदर काम आएगा, और जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स। अब ये जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स हैं ये क्या होते हैं? मतलब हम ऐसे क्रॉप्स डिज़ाइन कर दें, ऐसे डीएनए के अंदर चेंज ले आए क्रॉप्स के, जिससे कि वो ज़्यादा गर्मी के अंदर भी ग्रो कर सके, ज़्यादा सर्दी के अंदर भी ग्रो कर सके और जल्दी ग्रो करें, उनको इंसेक्ट्स कम खाएं। ये सारी चीज़ें हमने biotechnology के थ्रू अचीव कर ली हैं। बिल्कुल ऐसे क्रॉप्स हमने डिज़ाइन कर लिए हैं ऑलरेडी। तो इस चैप्टर के अंदर यही सारी चीज़ें हम लोग जानेंगे। तीन क्रिटिकल रिसर्च एरियाज होते हैं biotechnology के, और इन तीनों क्रिटिकल रिसर्च एरियाज के बारे में डिटेल में इस चैप्टर में समझेंगे। एप्लीकेशंस देखेंगे कहाँ कहाँ पर biotechnology हमारे काम आता है। biotechnology जो एग्रीकल्चर के अंदर हमारे काम आता है, वो सबसे पहला जो तरीका है वो है एग्रोकेमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर के अंदर काम आता है। अब यहाँ पर क्या होता है कि फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स, ये सारे केमिकल्स का इस्तेमाल होता है, तो इसको हम लोग बोल देते हैं एग्रोकेमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर। दूसरा होता है ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर लोगों की हेल्थ को ध्यान में रखकर ज़्यादा केमिकल्स वगैरह का इस्तेमाल नहीं होता। नेक्स्ट आता है genetically engineered crop based agriculture, मतलब कि हम क्रॉप्स के जीन्स के अंदर यानी कि डीएनए के अंदर कुछ ना कुछ बदलाव लेकर आते हैं, कुछ ऐसा चेंज लेकर आते हैं जो कि हमारे लिए यूजफुल होने वाला है। यही सारी चीज़ें डिटेल में इस चैप्टर में हम समझने वाले हैं। अरे भैया, जो क्रॉप्स होते हैं वो अपने आप ग्रो होते हैं, फिर क्यों उनके जीन्स वगैरह के अंदर आप बदलाव लेकर आ रहे हो? और अगर बदलाव लेकर भी आओगे उनके डीएनए और जीन्स के अंदर biotechnology की हेल्प से, तो उससे क्या मदद होगी आपकी? उल्टा आप तो हमारा सिलेबस ही बढ़वा दोगे। जब मैं क्लास ट्वेल्थ के अंदर था तब मेरे भी दिमाग में यही सवाल आता था कि आखिरकार क्रॉप्स को जेनेटिकली मॉडिफाई करने की ज़रूरत क्या है। देखो, हमारी कंट्री के अंदर जो क्रॉप्स की रिक्वायरमेंट थी, यानी कि जो खाने पीने की चीज़ों की रिक्वायरमेंट थी, वो बहुत ज़्यादा थी। उस रिक्वायरमेंट को पूरा नहीं कर पा रहे थे हमारे फार्मर्स जो थे कंट्री के, इतने ज़्यादा क्रॉप्स नहीं ग्रो कर पा रहे थे। तो फिर हम लोगों ने केमिकल्स का इस्तेमाल करा और साथ में हमने जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स का इस्तेमाल करा, जिसकी वजह से जो फूड प्रोडक्शन थी वो ट्रिपल हो गई थी।
इस चीज़ को इनिशिएट करा था ग्रीन रेवोल्यूशन ने। हमारी गवर्नमेंट ने भी इस चीज़ को प्रमोट करा था, लोगों को समझाया था कि ग्रीन रेवोल्यूशन के अंदर पार्टिसिपेट करो जिससे कि फूड प्रोडक्शन हमारी कंट्री की बढ़ सके। हमारी कंट्री की फूड प्रोडक्शन ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद से ट्रिपल हो गई है, क्योंकि हम लोग अच्छे जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स यूज़ कर रहे हैं, केमिकल्स का मतलब कि फर्टिलाइजर्स का, पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये कोई ऐड नहीं है, आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देनी है। एजुकेशन को इजी और अफोर्डेबल बनाने के लिए हमने एक इंपॉर्टेंट स्टेप लिया है। आपके लिए हमने रेडी करा है स्पेशल कंटेंट जो आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा। इसमें आपको मिलेंगे चैप्टर वाइज टेस्ट पेपर, हर चैप्टर के Notes, साथ में कंबाइंड टेस्ट पेपर्स और प्रायोरिटी डाउट क्लियरिंग। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं, सिर्फ और सिर्फ 299 के मेंबरशिप प्राइस में। सब्सक्राइब के साथ में ज्वाइन के बटन पे क्लिक करके आपको ये मेंबरशिप परचेज करनी है। ये प्राइस लिमिटेड टाइम के लिए है। अरे वाह भैया, इतने कम प्राइस में इतनी सारी चीजें, मैं तो अभी मेंबर बन जाता हूं। अब बिल्कुल ध्यान से आपको ये चैप्टर समझना है क्योंकि मेन पार्ट अब इस चैप्टर का शुरू होता है। सबसे पहली जो टर्म है वो है जीएमओ। जीएमओ का मतलब होता है जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, मतलब कि वो वाला ऑर्गेनिज्म जिसके डीएनए के अंदर ऑल्ट्रेशन करी गई है कुछ ना कुछ जेनेटिक इंजीनियरिंग की टेक्निक्स का इस्तेमाल करके। क्या बोला मैंने? कोई भी ऐसा ऑर्गेनिज्म जिसके डीएनए के अंदर कुछ ना कुछ बदलाव लाया गया है जेनेटिक इंजीनियरिंग का इस्तेमाल करके, उसे हम लोग बोलेंगे जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। अच्छा, ये ऑर्गेनिज्म क्या हो सकता है? एनिमल्स हो सकते हैं, प्लांट्स हो सकते हैं, इनफैक्ट ह्यूमन बींग्स भी हैं इनमें एग्जाम्पल के लिए, और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स यानी कि माइक्रोब्स भी हो सकते हैं जैसे बैक्टीरिया, फंगाई, ये सारी चीज़ें। अब देखते हैं अगर हम लोग जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स बनाते हैं, मतलब कि यहाँ पर ऑर्गेनिजम्स के अंदर हमने क्या लिया, प्लांट के अंदर क्रॉप्स को, तो क्या फ़ायदे होंगे? देखो, सबसे पहला फ़ायदा पता है क्या होता है कि जो क्रॉप्स है वो ज़्यादा एबायोटिक स्ट्रेस को झेल पाती हैं, टॉलरेट कर पाती हैं। अब एबायोटिक स्ट्रेस मतलब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है तो क्रॉप ख़राब नहीं होगी, बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ गई उससे भी ख़राब नहीं होगी, तो इससे बेस्ट चीज़ तो क्या ही होगी। तो हम उनके जीन्स के अंदर, क्रॉप्स के जीन्स के अंदर कुछ ना कुछ ऐसा बदलाव लेकर आते हैं कि वो ज़्यादा गर्मी को टॉलरेट कर पाएँ, ज़्यादा सर्दी को टॉलरेट कर पाएँ। केमिकल पेस्टिसाइड्स की हमें कम ज़रूरत पड़े, ऐसा कुछ ना कुछ हम उनके जीन्स के अंदर चेंज ले आते हैं जिससे कि उनके साथ हमें कम केमिकल्स का इस्तेमाल करना पड़े, जैसे फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स, इनका इस्तेमाल कम करना पड़े। नेक्स्ट, हम लोग पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस को भी बचा लेते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स की हेल्प से। मतलब कि ऐसी एक क्रॉप थी जिसको आपने अच्छे से ग्रो करा पूरे छः महीने तक, उसको कट कर लिया, फिर आपने घर में रखा, मान लो गेहूँ थे उन्हें घर पे रख लिया, अब वो जो गेहूं है ना, नॉर्मली अगर आपने ग्रो करे हैं जो कि जेनेटिकली मॉडिफाइड नहीं है, वो मतलब कि एक महीने में या दो महीने में घर पे रखोगे आप तो ख़राब हो जाएंगे एग्जाम्पल के लिए। लेकिन अगर जेनेटिकली मॉडिफाइड है तो हम उनके जीन्स के अंदर ऐसा बदलाव कर देंगे कि वो चार पाँच महीने तक ख़राब ही ना हो। तो ये भी बहुत अच्छी बात है, पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेज नहीं होंगे। एफिशिएंसी उनकी इंक्रीज कर देते हैं कि जो भी मिनरल्स उन्हें प्रोवाइड करे जा रहे हैं प्लांट्स को, वो ज़्यादा से ज़्यादा उन्हें अच्छे से इस्तेमाल कर सकें। दूसरी चीज़, हम लोग न्यूट्रिशनल वैल्यू भी फूड की बढ़ा देते हैं, जैसे कि विटामिन ए एनरिच्ड फूड बना देते हैं। जैसे राइस जो होते हैं ना, राइस के अंदर हम लोग कुछ ना कुछ ऐसी जेनेटिक इंजीनियरिंग कर देते हैं कभी-कभी, जिससे कि उनके अंदर विटामिन ए ज़्यादा हो जाए। तो लोग क्या सोचते हैं, अरे वाह इन राइस के अंदर तो विटामिन ए ज़्यादा है, हम तो इसी वाले राइस को खरीदेंगे। तो इस तरीके से हम लोग जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स को ग्रो करते हैं। कॉटन फार्मर्स को एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम फेस करने को मिल रही थी। जो भी उनके क्रॉप्स थे उन्हें बार-बार कुछ इंसेक्ट्स डिस्ट्रॉय कर दिया करते थे, जैसे कि tobacco budworm, beetles, flies, mosquitoes, ये सब डिस्ट्रॉय कर देते थे। तो बेचारे कॉटन फार्मर्स बहुत परेशान थे। अब उनको एक जेनेटिक इंजीनियर, इंजीनियर ने सुझाव दिया कि क्यों ना आपके जो कॉटन के क्रॉप्स हैं इनके जीन्स के अंदर हम कुछ ऐसा बदलाव लेकर आएं कि अगर कोई भी इंसेक्ट इन्हें खाए तो उसकी मौत हो जाए। तो कॉटन फार्मर्स ने बोला भाई बहुत अच्छा सॉल्यूशन है। तो ऐसा ही करा गया, जेनेटिकली मॉडिफाई करा गया कॉटन के क्रॉप को, जिससे कि कोई भी अगर इनमें इंसेक्ट्स में से इस कॉटन क्रॉप को खाएगा तो उसकी डेथ हो जाएगी। तो एक बीटी टॉक्सिन जीन होता है जिसको कॉटन प्लांट के जीन्स के साथ मिलाया गया और फिर फाइनली क्या बना, बीटी कॉटन, जो कि एक जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है। अब इस क्रॉप को अगर गलती से भी इंसेक्ट खा लेंगे ना मजे मजे में कि चलो खा के देखते हैं क्या ही होगा, मर जाएंगे ये लोग। तो इस जीन को एक्सट्रैक्ट कैसे करा गया देखते हैं। सबसे पहले बैसिलस थ्योरिनजेनेसिस नाम का एक बैक्टीरिया होता है जिसके पास कुछ प्रोटीन क्रिस्टल्स होते हैं। अब ये जो प्रोटीन क्रिस्टल्स इसके अंदर होते हैं ना, ये टॉक्सिक इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन होते हैं। अब इसका मतलब क्या है, टॉक्सिक मतलब कोई ना कोई खतरनाक जहरीली चीज है। इंसेक्टिसाइडल किसके लिए, इंसेक्ट्स के लिए। और क्या है ये प्रोटीन्स है। लेकिन ये जो टॉक्सिक इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन है ना, ये एक्टिवेट एक कंडीशन पे होते हैं। किस कंडीशन पे होते हैं, जब इसे कोई भी इंसेक्ट खाता है तभी ये एक्टिवेट होते हैं। अब किसी इंसेक्ट ने मजे मजे में क्या करा, गलती से टॉक्सिक इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन को खा लिया, क्या होगा उसके साथ? सबसे पहले तो ये टॉक्सिक इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन उसके पेट में पहुंचेगा, गट्स के अंदर पहुंचेगा, और जो उसका गट होगा ना इंसेक्ट का, वो एल्कलाइन होगा। जनरली एल्कलाइन पीएच लेवल होता है इनके, अ, इंसेक्ट्स के गट का, पेट का। तो जैसे ही वो पहुंचेगा, रिएक्ट करना शुरू कर देगा, एक्टिवेट हो जाएगा जो हमारा टॉक्सिक इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन है। जैसे ही वो एक्टिवेट होगा वो क्या करेगा, जो हमारा इंसेक्ट है उसके मिड गट के एपिथेलियल सेल्स के अंदर पोर्स क्रिएट कर देगा, ऐसे छेद बना देगा। अब छेद होने की वजह से आपको पता है कि क्या होगा, उसके सेल्स स्वेल हो जाएंगे, लाइसिस होगा और लास्ट में वो हमारा इंसेक्ट बहुत ही गंदी मौत मर जाएगा। तो यहाँ पर आपने देखा कि किस तरीके से हमने अपने कॉटन के क्रॉप्स को तो बचा लिया, लेकिन इंसेक्ट्स को बेचारों को कितनी बुरी तरीके से मार दिया। अब ध्यान दो, जो बेसिलस थ्योरिजेनेसिस है इसी से हमने एक्सट्रैक्ट कराया है ये प्रोटीन क्रिस्टल, इसी वजह से इसका नाम हम लोग आगे लगा देते हैं हमारे जेनेटिकली मॉडिफाइड कॉटन क्रॉप के। देखो बीटी टॉक्सिन जीन किससे लिया था हमने, बेसिलस थ्योरिनजेनेसिस से हमने बैक्टीरिया से लिया था ये जीन। तो यहाँ पर हमने क्या लगा दिया नाम में, बीटी कॉटन क्रॉप। तो ये जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है जिसको ज़्यादातर इंसेक्ट्स डिस्ट्रॉय नहीं कर पाते। अरे भैया आप क्या यूट्यूब पे पढ़ा वढ़ा रहे हो, मेरे पास एक स्कीम है 25 दिन में पैसे डबल, मैं तो टबैको प्लांट्स की खेती करने वाला हूँ। अरे मेरे सारे टबैको प्लांट्स खराब हो गए, अब क्या होगा मेरा, मेरे 25 दिन में पैसे डबल वाली स्कीम भी बेकार हो गई। अरे बेटा मोटू लाल, तुम्हें पता है एक नीमाटोड आया जिसका नाम था मेलॉइडजिनी इनकॉग्निशा, उसने तुम्हारे सारे के सारे टबैको प्लांट्स को डिस्ट्रॉय कर दिया। हाँ भाई मोटू लाल, आज कैसे क्लास में आ गए? हो गई तुम्हारी 25 दिन में पैसे डबल की स्कीम पूरी। मैं इसीलिए तो कहता हूँ कि पढ़ाई वढ़ाई करो, कुछ आई ए एस वाई ए एस बनो। तो देखो यहाँ पर क्या है, जो हमारा टबैको प्लांट था ना, जो मोटू लाल ने ग्रो करा, उसके अंदर मेलोडिजाइन इनकॉग्निटा नाम का एक नीमाटोड था जो कि खा कर उसे डिस्ट्रॉय कर रहा था। अब हमें क्या करना है, इस नीमाटोड को मारना है। अब मारने के लिए क्या करना पड़ेगा, टबैको प्लांट को जेनेटिकली मॉडिफाई करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ ऐसा चेंज लाना पड़ेगा जिससे कि ये नीमाटोड जब भी आकर बाद में टबैको प्लांट को खाए ये खुद ही मर जाए। तो क्या करेंगे भाई, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, हम लोग क्या करेंगे, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियन का एक वेक्टर लेंगे, उसके अंदर चेंजेस लेकर आएंगे और उसको इस तरीके से मॉडिफाई कर देंगे कि फिर हम जब इस जीन को इंट्रोड्यूस करें टबैको प्लांट के अंदर तो वहाँ पर क्या हो देखते हैं। अब जब ये नीमाटोड हमारे टबैको प्लांट को खाने की कोशिश करेगा या खाएगा तो उसके अंदर क्या होगा, ये जो जीन हमने मिलाया था टबैको प्लांट के अंदर, ऐड करा था ये जीन, इससे क्या होगा कि इस नीमाटोड के अंदर सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए बनना शुरू हो जाएंगे। अब ये जो सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए है, इससे क्या होगा कि जो ऑलरेडी नीमाटोड के अंदर एमआरएनए था उसके साथ ये सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए बाइंड हो जाएगा, मिल जाएगा, जिसकी वजह से जो नीमाटोड का एमआरएनए था वो प्रॉपरली फंक्शन नहीं करेगा और एट द एंड जो नीमाटोड है वो अपने आप ही मर जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। तो मिल गया हमें एक नई वैरायटी ऑफ टबेको। आप में से कितने बच्चे डायबिटीज़ के बारे में कुछ भी थोड़ा बहुत भी जानते हो? अगर जानते हो तो कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करके ज़रूर बताना। जनरली हम लोग डायबिटीज़ को घर पे शुगर शुगर बोलते हैं, अरे शुगर हो गया, इसको शुगर हो गया, उसको शुगर हो गया, तो शुगर होने का मतलब डायबिटीज़ ही होता है। पूरी दुनिया के अंदर लगभग 422 मिलियन पीपल है जो कि डायबिटीज़ से सफ़र कर रहे हैं। This data is according to WHO. तो डायबिटीज़ एक बहुत ही बड़ी बीमारी बोल सकते हो, क्योंकि इसके जो पेशेंट्स हैं वो काफ़ी लार्ज अमाउंट के अंदर है। लेकिन इस बीमारी का इलाज क्या है? भैया मेरे दादाजी को भी डायबिटीज़ है, उनको बस इंसुलिन का एक इंजेक्शन दे दो फिर वो ठीक हो जाते हैं। बिल्कुल सही कहा मोटूलाल तुमने। देखो इंसुलिन ही एक ऐसा सॉल्यूशन है जिससे हम लोग डायबिटीज़ पेशेंट का इलाज कर सकते हैं। और इंसुलिन भी हमें लार्ज अमाउंट में चाहिए क्योंकि इतने सारे डायबिटिक पेशेंट्स हैं। हमें इंसुलिन मिलता कहाँ से है? लेकिन हमें इंसुलिन मिलता है from the pancreas of slaughtered pigs and cows. मतलब जो पिग्स और काउज होते हैं उनके पेनक्रियाज से हमें ये मिलता है। अब मान लो हमने बहुत सारा इंसुलिन निकाल भी लिया पिग्स एंड काउज के पेनक्रियाज से, लेकिन वो जो इंसुलिन हम इन एनिमल से निकालेंगे वो जनरली एलर्जिक रिएक्शन कर देता है पेशेंट के अंदर। मान लो एक पिग या काउ था, उससे मैंने बहुत सारा इंसुलिन ले लिया, डायबिटिक पेशेंट को दे दिया इंजेक्शन, अब वो बोलेगा अरे भाई मेरे तो एलर्जिक रिएक्शन हो रहा है, मैं तो अब से कभी भी इंसुलिन का इंजेक्शन नहीं लूँगा। तो इस वजह से जो हमारा ये वाला आइडिया है ये लगभग फेल हो जाता है। यहाँ पर हमें ज़रूरत पड़ती है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी की। इसके अंदर हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें वो वाला जीन ढूंढना है जो कि इंसुलिन प्रोड्यूस करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। जब हम उस जीन को ढूंढ लेंगे, उस जीन को हम लोग क्या करेंगे, एक बैक्टीरिया के अंदर इंट्रोड्यूस कर देंगे, मतलब एक बैक्टीरिया के साथ उसे जोड़ देंगे। अच्छा, ऐसा क्यों कर रहे हैं, बैक्टीरिया के साथ क्यों जोड़ रहे हैं? आपको पता है कि जो बैक्टीरिया है वो बहुत जल्दी मल्टीप्लाई करते हैं, बहुत जल्दी रिप्रोड्यूस करते हैं, फटाफट ग्रोथ होती है इनकी, इस वजह से हमने ऐसा करा है। जब बैक्टीरिया खुद रेप्लिकेट करेगा, खुद ग्रो होगा, तो उसके साथ साथ हमारा जो ये इंसुलिन वाला जीन है ये भी बढ़ता जाएगा। तो हमें इस तरीके से लार्ज अमाउंट में इंसुलिन मिल जाएगा। अब हम लोग बात करते हैं स्ट्रक्चर ऑफ इंसुलिन के बारे में। मैमल्स के अंदर इंसुलिन इमेच्योर फॉर्म में प्रेजेंट होता है, बाद में मैच्योरेशन के बाद में वो एक मैच्योर इंसुलिन बनता है। अब ये जो इमेच्योर इंसुलिन होता है इसे हम लोग बोलते हैं प्रो इंसुलिन, और बाद में जब ये मैच्योर हो जाता है तो इसे बोलते हैं इंसुलिन। तो हमारे काम की चीज़ क्या है, ये वाला इंसुलिन। अब देखते हैं एक बार स्ट्रक्चर कैसा दिखता है इमेच्योर इंसुलिन का। अब जो इमेच्योर इंसुलिन है उसका कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है। देखो ए चेन है, बी चेन है और सी चेन है। अब ये जो ए और बी चेन होती है ये एक दूसरे से लिंक्ड होती हैं बाय डाइसल्फाइड बॉन्ड।
अब हमें क्या करना है, अगर हमें प्रो इंसुलिन बनाना है, बहुत ही सिंपल तरीका है बनाने का, हम लोग इस सी चेन को अलग कर दें। अगर हम इस सी चेन को अलग कर देते हैं, तोड़ देते हैं, तो हमारा मैच्योर इंसुलिन बन जाएगा। देखो ऐसा ही किया है हमने, यहाँ पर सी चेन को अलग कर दिया तो ये हमारी ए और बी वाली जो चेन है ये अभी भी जुड़ी रहेगी बाय डाइसल्फाइड बॉन्ड और हमारा प्रो इंसुलिन हमें मिल जाएगा। लेकिन एक बहुत बड़ा चैलेंज है प्रोड्यूस करने में इंसुलिन को, वो है मैच्योर इंसुलिन। मतलब हमें मैच्योर इंसुलिन बनाना बहुत मुश्किल पड़ता है। अगर इजीली समझें तो ऐसा इंसुलिन हम लोग कैसे बनाएं जिसके अंदर ए और बी चेन एक दूसरे के साथ डाइसल्फाइड बॉन्ड के अंदर जुड़ी हुई हो और जो ये सी वाली चेन हो ये अलग हो। इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन एक अमेरिकन कंपनी ने ढूंढा, इसका नाम था एलाई लिली। 1983 के अंदर इस कंपनी ने ई कोलाई के प्लाज्मिड को यूज़ करके एक मैच्योर इंसुलिन को बनाने का तरीका ढूंढ लिया। अब इन्होंने मैच्योर इंसुलिन को किस तरीके से बनाया? सबसे पहले इन्होंने ए चेन को सेपरेटली प्रोड्यूस करा, बी चेन को सेपरेटली प्रोड्यूस करा और इन दोनों चेन्स को डाइसल्फाइड बॉन्ड से बाद में जोड़ दिया। अब इस तरीके से हमारा मैच्योर इंसुलिन बन गया और बाद में मार्केट के अंदर ये इंसुलिन इंट्रोड्यूस हो गया। अरे डॉक्टर साहब, मेरा बेटा बड़ा बीमार है, ना जाने इसको क्या हो गया है। आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, आपके बेटे को सिस्टिक फाइब्रोसिस हुआ है, इसी वजह से इसके लंग्स के अंदर प्रॉब्लम है। ये एक जेनेटिक डिसऑर्डर है, इसके जीन के अंदर प्रॉब्लम है। अरे डॉक्टर साहब कैसी बात कर रहे हैं, अभी तो मैंने इसको एक हफ्ते पहले ही नया जीन्स दिलाया है, अब इसकी जीन्स के अंदर प्रॉब्लम आने से इसकी तबीयत से क्या रिलेशन है? अरे भाई साहब आप मेरी बात समझे नहीं, जो डीएनए वाले जीन्स होते हैं उसमें प्रॉब्लम है इसके। बिल्कुल, कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं जिनको हम लोग बोल सकते हैं जेनेटिक डिसऑर्डर। अब ये जो जेनेटिक डिसऑर्डर होता है इसका मतलब ये होता है कि जीन्स के अंदर कुछ ना कुछ डिफेक्ट आ जाना। तो ये हमारा एक डिफेक्टिव जीन है, लेकिन इस प्रॉब्लम को हम सही कैसे कर सकते हैं? जीन थेरेपी की हेल्प से। हम लोग इस डिफेक्टिव जीन को रिप्लेस कर दें या फिर ट्रीट कर दें और फिर इसे नॉर्मल जीन बना दें तो फिर हमारी जो जेनेटिक डिसऑर्डर था वो ठीक हो जाएगा। जीन थेरेपी के बारे में अब आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे कि कोई भी अगर डिफेक्टिव जीन है तो उसे रिप्लेस या ट्रीट करके हम लोग नॉर्मल जीन बना सकते हैं। तो हम अपनी बुक के अकॉर्डिंग देखते हैं कि फर्स्ट क्लिनिकल जीन थेरेपी कब हुई थी। 4 ईयर ओल्ड गर्ल के ऊपर हुई थी 1990 के अंदर फर्स्ट क्लिनिकल जीन थेरेपी।
और ये किस चीज़ के लिए हुई थी, उसके अंदर क्या कमी थी? एडीए की डेफिशिएंसी थी, एडीए की कमी थी। अब ये एडीए क्या होता है देखते हैं। तो जो एडीए होता है इसे हम लोग बोलते हैं एडिनोसाइन डी अमाइस। अब ये जो एमनेस होता है ना, डी एमनेस, एडिनोसाइन डी एमनेस, इसकी कमी से होता क्या है, जो इम्यूनिटी होती है ना वो कम हो जाती है। अब इम्यूनिटी कम हो जाएगी तो पर्सन जल्दी जल्दी बीमार पड़ेगा, मतलब ये जो छोटी बच्ची होगी बार बार बहुत जल्दी जल्दी बीमार पड़ती होगी। तो इस चीज़ को सही कैसे करा गया? जीन थेरेपी के थ्रू सही कर सकते हैं हम लोग। और ये काफ़ी ज़्यादा एडीए जो है हमारी इम्यूनिटी के लिए क्रूशल है। तो जीन थेरेपी के लिए हमें, हमारे पास थ्री मेथड्स होते हैं। सबसे पहले बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन, दूसरा है एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी और तीसरा है लिम्फोसाइट कल्चर। सबसे पहला मेथड बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। देखो जो वर्ड है हमारा ट्रांसप्लांटेशन, उसी के अंदर हमें आंसर मिल रहा है। बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन मतलब कि जो भी डिफेक्टिव बोन मैरो है हम उसे रिप्लेस कर देंगे नॉर्मल बोन मैरो से। तो यही होता है हमारा बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन। अगर हमें डिफेक्टिव बोन मैरो लग रहा है तो उसे हमने रिप्लेस कर दिया नॉर्मल बोन मैरो से। नेक्स्ट है एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी। अब एक पेशेंट था जिसके अंदर एडीए की कमी थी, तो हमने क्या करा, सिंपली उसके अंदर इंजेक्शन लगा दी और इंजेक्शन लगाकर एडीए के इंजेक्शन दे दिए उसे, और इंजेक्शन लगाकर उसकी ये जो एडीए की कमी थी ये पूरी कर दी, तो पेशेंट बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, एक ऐसा पेशेंट था जिसके अंदर रेड ब्लड सेल की कमी थी। अब रेड ब्लड सेल्स की कमी होना मतलब कि एनीमिया था उसे, तो रेड ब्लड सेल की बीमारी को हमें ठीक करना है, क्या करा हमने, सिंपली इंजेक्शन दे दिया और वो पेशेंट ठीक हो गया। तो ये जो दो आप ट्रीटमेंट देख रहे हो, ये ट्रीटमेंट किस तरीके के हैं कि मान लीजिए हमें पेशेंट के अंदर कोई कमी दिख रही है, बीमारी दिख रही है, तब हमने उसका डायरेक्टली ट्रीटमेंट कर दिया। अब क्या एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी एक तरीके से परमानेंट क्योर है किसी भी बीमारी का? बिल्कुल नहीं। अब एडीए की कमी थी, आपने इंजेक्शन दे दिया, वो पेशेंट ठीक हो गया, कुछ समय बाद भी उसे ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो फिर आता है हमारा जो एक तरीके से परमानेंट वाला तरीका है जिसको हम लोग बोलते हैं लिम्फोसाइट कल्चर मेथड। वो इस वाले मेथड को भी हम लोग परमानेंट क्योर नहीं बोल सकते। क्यों नहीं बोल सकते ये भी अभी थोड़ी देर में मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन क्या होता है इस मेथड के अंदर, एक पेशेंट आया जिसके अंदर एडीए प्रोड्यूसिंग जीन डिफेक्टिव थे। अब according to lymphocyte culture method हम लोग क्या करेंगे, ये जो एडीए प्रोड्यूसिंग जीन है इन्हें रिप्लेस कर देंगे डिफेक्टिव जीन्स को। कैसे करेंगे देखते हैं। सबसे पहले हम लोग पेशेंट के अंदर से लिम्फोसाइट्स को रिमूव करेंगे। लिम्फोसाइट्स एक टाइप के सेल्स होते हैं। जब हम लिम्फोसाइट्स वाले सेल्स को पेशेंट के अंदर से निकाल लेंगे, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एक रेट्रोवायरस की मदद से रेट्रोवायरस इंट्रोड्यूस करेंगे लिम्फोसाइट्स वाले सेल्स के अंदर जो हमने पेशेंट से निकाले थे। अब इस रेट्रोवायरस की मदद से हम कौन सा जीन इंट्रोड्यूस करेंगे इन लिम्फोसाइट्स के अंदर? एडीए वाला, जिसकी कमी थी पेशेंट के अंदर, जो डिफेक्टिव था जीन। जैसे ही हम एडीए वाला जीन डाल देंगे, अच्छे से हमारे लिम्फोसाइट्स उसके साथ बॉन्ड कर जाएंगे, अच्छे से हमारा काम बन जाएगा। अब फाइनली जो हमारे लिम्फोसाइट्स थे उन्हें हमें क्या करना है, दोबारा से पेशेंट के अंदर डाल देना है, रिटर्न करना है पेशेंट के अंदर। और यहीं पर जो हमारा मेथड था वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया। क्या करा हमने, लिम्फोसाइट्स को पेशेंट की बॉडी से निकाला। फिर हमने क्या करा, जो एडीए वाला जीन था उसे इंट्रोड्यूस करा लिम्फोसाइट्स के अंदर with the help of a retrovirus. जब लिम्फोसाइट्स के अंदर एडीए वाला जीन पहुंच गया, पूरा हमारा रिप्लेसमेंट हो गया, तब हमने लिम्फोसाइट्स को वापस से पेशेंट की बॉडी के अंदर डाल दिया। लेकिन ये परमानेंट क्योर क्यों नहीं हुआ? क्योंकि जो ये लिम्फोसाइट्स वाले सेल्स हैं ये इमोर्टल नहीं है, मतलब कि ऐसा थोड़ा ना कि ये ख़त्म नहीं होंगे। आपको पता है कि हमारी बॉडी के अंदर हर एक सेल की एक पर्टिकुलर लाइफ होती है, तो ये वाले सेल्स बाद में ख़त्म हो सकते हैं। तो जो भी हमने मेथड करा वो पूरा का पूरा हमारी पूरी की पूरी मेहनत पानी में मिल जाएगी। लेकिन ये वाला जो मेथड है, अगर हम लोग एक एम्ब्रियोनिक स्टेज, यानी कि बहुत ही जब बच्चा डेवलप हो रहा है, बहुत ही छोटी स्टेज है, स्टार्टिंग स्टेज है, वहाँ पर कर दें, अगर हमें कमी पता चल जाए बच्चे के अंदर कि एडीए, एडीए जीन की कमी है और ये मेथड हम लोग बहुत ही छोटी स्टेज पे कर दें, तब ये जो बीमारी है एडीए के जो जीन्स थे डिफेक्टिव थे, ये वाली बीमारी परमानेंटली क्योर हो सकती है उस पेशेंट के अंदर। अब नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे ट्रांसजेनिक एनिमल्स के बारे में। देखो ट्रांसजेनिक एनिमल्स कौन से एनिमल्स होते हैं? वो वाले एनिमल्स जिन्हें मॉडिफाई या फिर मैन्युपुलेट करा गया है, उन एनिमल्स को बोलते हैं हम लोग ट्रांसजेनिक एनिमल्स, जिनके डीएनए को मॉडिफाई या फिर मैन्युपुलेट करा गया है, बदला गया है। अब ऐसा क्यों किया जाता है ये भी हम जानेंगे। तो एक फर्स्ट ट्रांसजेनिक काउ थी जिसका नाम था रोजी। 1997 के अंदर ये काउ थी। अब इसके अंदर हमने ह्यूमन अल्फा लैक्टल्ब्यूमिन रोजी के मिल्क के अंदर 2.4 ग्राम पर लीटर मिलने लगा। अब ये क्या है ह्यूमन अल्फा लैक्टल्ब्यूमिन? ये एक प्रोटीन है और इस प्रोटीन की वजह से ही जो रोजी का मिल्क था वो काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रिशनली बैलेंस्ड मिल्क माना जाने लगा। इसी वजह से जो रोजी का दूध था, लोग बोलते थे भाई रोजी के दूध के अंदर तो क्या ताकत है, क्या पावर है। इसी तरीके से ह्यूमन प्रोटीन अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन को इस्तेमाल करा गया टू ट्रीट एम्फीसीमा। अब ये एम्फीसीमा क्या है? एम्फीसीमा एक लंग्स की बीमारी है। तो ह्यूमंस के अंदर एक प्रोटीन होता है जिसे हम लोग बोलते हैं अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन, और इसके इस्तेमाल से हम लोग एम्फीसीमा बीमारी को ट्रीट कर सकते हैं। इतने सारे ट्रीटमेंट के हमने इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग मेथड देखे, लेकिन क्या इन मेथड्स को डायरेक्टली हम ह्यूमन बींग्स के ऊपर अप्लाई करते हैं? नहीं, पहले इन मेथड्स को माइस यानी कि चूहों के ऊपर अप्लाई करा जाता है। तो जो ट्रांसजेनिक माइस होते हैं उनको हम लोग यूज़ करते हैं और इन्हीं का इस्तेमाल करके हमने पोलियो की वैक्सीन भी बनाई थी। तो ऐसे ही ये जो ट्रांसजेनिक एनिमल्स होते हैं इन्हीं की हेल्प से हम लोग बहुत सारी बीमारियों के बारे में पढ़ते हैं। अब चूहों को ही क्यों लेते हैं एक्सपेरिमेंट के लिए? हम सबके दिमाग के अंदर ये क्वेश्चन आता ही आता है। तो चूहों को इसलिए लिया जाता है क्योंकि इनका जो स्ट्रक्चर है बॉडी का वो बहुत ज़्यादा सिमिलर है ह्यूमन बींग्स से। इस वजह से ज़्यादातर जो हम वैक्सीन बनाते हैं, मेडिसिन बनाते हैं, उन्हें चूहों के ऊपर ट्राई करते हैं। ट्रांसजेनिक एनिमल्स की हेल्प से हमने कैंसर, सिस्टिक फाइब्रोसिस, अर्थराइटिस और अल्जाइमर्स जैसी बीमारियों के ऊपर बहुत सारी स्टडी करी है, बहुत सारी रिसर्च करी है। तो यहाँ पर आप ये जो भी बीमारियाँ देख रहे हो, ज़्यादातर बीमारियाँ जेनेटिक डिसऑर्डर की हैं। तो जो जीन्स के रिलेटेड बीमारियाँ होती हैं उनमें हम लोग स्टडी कर पाए हैं with the help of transgenic animals के किस तरीके से ये बीमारियों को हम लोग क्योर कर सकते हैं। अरे भैया, आपने तो ट्रीटमेंट के बहुत सारे तरीके बता दिए, लेकिन हमें कोई बीमारी है या फिर नहीं है इसका पता कैसे लगता है? आपकी कभी तबीयत खराब हुई है? आप डॉक्टर के पास गए होगे, डॉक्टर ने आपको बहुत सारे ब्लड टेस्ट लिखे होंगे, यूरिन टेस्ट लिखा होगा और भी कुछ टेस्ट लिखे होंगे। तो ये जो ब्लड टेस्ट होते हैं आपके, सीरम्स के टेस्ट होते हैं या यूरिन के टेस्ट होते हैं, इनके अंदर बीमारी का पता बहुत बाद में लगता है, बहुत लेट डिटेक्शन होता है। तो सबसे बड़ी इनकी ये कमी है। अगर आपको कोई बीमारी हुई है, अगर हमें शुरू शुरू में ही पता चल जाएगा तो हम जल्दी से इलाज करके उस बीमारी को ठीक कर सकते हैं। तो ये चीज़ जल्दी से बीमारियों के बारे में पता लगाने वाली चीज़ पॉसिबल हो पाई बायोटेक की हेल्प से। रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, पीसीआर, एलिजा, इन सारे टेस्ट की हेल्प से हम लोग जल्दी से जल्दी पता लगा सकते हैं अगर आपको कोई बीमारी अर्ली स्टेज में भी है तो। तो देखो यहाँ पर क्या होता है, पैथोजेंस यानी कि बैक्टीरिया और वायरस अगर आपकी बॉडी के अंदर हैं तो उन्हें हम लोग पीसीआर मशीन के अंदर ऐड करते हैं, एम्पलीफाई करते हैं पीसीआर टेक्निक के थ्रू, और बहुत सारे जब ये वायरस और बैक्टीरिया बढ़ जाते हैं तो हम लोग पता लगा पाते हैं कि अच्छा आपके अंदर तो ये बीमारी है, और ये बहुत ही अर्ली स्टेज में हम डिटेक्ट कर लेते हैं। अच्छा, जैसे अगर कोविड जैसी खतरनाक बीमारी की बात करें तो कोविड का सबसे बड़ा नुकसान क्या था कि पता ही नहीं चल रहा था कि किसको कोविड है, अर्ली स्टेज में पता ही नहीं लगता था। तो इसी वजह से यहाँ पर बायोटेक की बहुत ज़्यादा हेल्प ली गई और जल्दी से जल्दी डिटेक्ट कर लिया गया कि किसको कोविड है।
अगर आप यूरिन का टेस्ट या फिर ब्लड का टेस्ट कराते कोविड के केस में तो बहुत समय लगता था पता लगने में। इतनी देर में तो आप कितने लोगों को इन्फेक्ट कर देते थे आप सोच भी नहीं सकते। तो यहाँ पर आपने देखा कि क्या होता है, पैथोजेंस यानी कि बैक्टीरिया और वायरस को एम्पलीफाई कर दिया जाता है, बढ़ा दिया जाता है। जब ये बढ़ जाते हैं ना तब हमें पता चल जाता है अर्ली स्टेज में आपकी बीमारी आपको है, और फिर इजीली इस बीमारी का हम लोग ट्रीटमेंट कर पाते हैं। अब बात करते हैं एलिजा की। ELISA is enzyme link immunosorbent assay. तो यहाँ पर एलिजा के अंदर हम लोग एलिजा के टेस्ट को कैसे कर पाते हैं, एंटीजन ए बी के इंटरेक्शन की हेल्प से। याद रखना है आपको कि एलिजा टेस्ट के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है एंटीजन ए बी का इंटरेक्शन। तो जब ए बी का इंटरेक्शन होता है एंटीजन ए बी का, तब हम लोग एलिजा टेस्ट के अंदर बीमारी को अर्ली स्टेज में डिटेक्ट कर पाते हैं। अब बात करते हैं G E A C, genetic, genetic engineering appraisal committee. G E A C एक ऐसी कमेटी है जिसका काम ही ये है कि जेनेटिक मॉडिफिकेशन कितने हद तक हो रहा है और कौन सा जेनेटिक मॉडिफिकेशन सही है और कौन सा जेनेटिक मॉडिफिकेशन गलत है। जैसे हमने जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप बनाया था बीटी कॉटन। अब जब हमने बीटी कॉटन को बनाया, सोचो अगर मैं उसके अंदर और ज़्यादा मॉडिफिकेशन कर देता और उसको एक जहरीला क्रॉप बना देता तो क्या होता, तो फिर बहुत सारे लोगों को उससे नुकसान होता। अभी तक तो इंसेक्ट्स मर रहे थे, गलती से कोई इंसान खा लेता वो भी मर जाता। तो कितना मॉडिफिकेशन होना चाहिए, कितने हद तक होना चाहिए, ये सारे डिसीजन लेती है जी ई ए सी। तो जी ई ए सी किस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है? पब्लिक सेफ्टी के लिए। अब यहाँ पर जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप के अलावा और क्या बनाते हैं हम जेनेटिक इंजीनियरिंग की हेल्प से? वैक्सीन। इन सब चीज़ों के ऊपर भी मतलब पूरा ध्यान देती है जी ई ए सी और पूरा डिसीजन लेती है। अगर हम लोग राइस की बात करें तो राइस की इंडिया के अंदर पता है कितनी वैरायटी हैं? 2 लाख वैरायटीज हैं। सिर्फ बासमती राइस की बात करें तो उसी उसकी 27 वैरायटीज हैं। 1997 के अंदर एक अमेरिकन कंपनी थी जिसको एक पेटेंट राइट मिल गया था बासमती राइस का यूएस के अंदर, ठीक है। और ये पेटेंट राइट्स और ट्रेडमार्क के थ्रू इसे मिला था। पेटेंट राइट का मतलब क्या होता है, एक तरीके से इन्होंने क्या बोला कि ये वाला हमने जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप हमने बनाया है, तो अब इस क्रॉप को कोई भी यूज़ करेगा तो हमसे परमिशन लेनी पड़ेगी, हमें पैसा देना पड़ेगा, तब तुम इस क्रॉप को ग्रो कर सकते हो। तो इस तरीके से जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप इन्होंने बनाकर उसका पेटेंट रजिस्टर कर दिया था। तो यहाँ पर टर्मरिक, नीम, ये सब क्या है, इंडिया की वैरायटी है, इंडिया की चीज़ें हैं, तो इन सब का भी पेटेंट इंडिया को फाइल करना चाहिए। अब बात करते हैं बायोपायरेसी की। The use of bio resources by the multinational companies and other organisation Without any systematic approval from a nation और its related people without any compensatory payment is called biopiracy. मान लीजिए एक बहुत बड़ी कंपनी है, अब कंपनी है तो उसे क्या करना है, बहुत सारे पैसे कमाने हैं। पैसे कमाने के लिए उसने क्या करा, बायो रिसोर्सेज मतलब जो भी हमारी बायोलॉजिकल चीज़ें हैं इनके अंदर बहुत ज़्यादा चेंजेस लाने लगी without the approval of country, मतलब बिना देश के पूछे। जैसे हमारे इंडिया के अंदर कोई बाहर विदेश की कंपनी आई, वो क्रॉप्स के अंदर, एनिमल्स के अंदर अलग-अलग एक्सपेरिमेंट करने लगी जेनेटिक्स वाले, और बिना हमारी सरकार से कोई भी अप्रूवल लिए बिना, तो इस चीज़ को हम लोग बोलते हैं biopiracy. The initiative taken by the Indian Parliament toward it is that it recently cleared the second amendment of the Indian Patent Bill. तो इस चीज़ को लेकर हमारी गवर्नमेंट भी काफ़ी ज़्यादा अवेयर है और गवर्नमेंट ने इसी वजह से एक अमेंडमेंट करा, एक रूल लेकर आए, रूल्स के अंदर कुछ चेंजेस लेकर आए जिससे कि स्ट्रिक्ट एक्शन हो सके, अच्छे से निगरानी रखी जा सके बायोपायरेसी के ऊपर। यहीं पे हमारा चैप्टर होता है समाप्त। सच बोल रहा हूं मैं, सच में ये चैप्टर खत्म हो गया है। अगर आपको इस चैप्टर के Notes चाहिए, Sample Paper चाहिए या ShoutOut चाहिए तो आपको क्या करना है, सिंपली सब्सक्राइब के साथ में एक ज्वाइन का बटन है, उस पर क्लिक करके आप मेंबर बन जाइए, तो आपको सारे Notes मिल जाएंगे क्लास ट्वेल्थ की बायो के, साथ में Sample Paper भी मिलेगा जिसके अंदर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने डाले हुए हैं जो कि आपके लिए बहुत काम आने वाले हैं, और साथ में ShoutOut भी आपको मिल ही जाएगा। So see you in the next video. Thanks for watching. Like, subscribe, share करना मत भूलना अपने दोस्तों के साथ।